हेलो स्टूडेंट्स, अपने आज की इस वीडियो में हम Epsilon not का मात्रक और उसकी विमा निकालना सीखेंगे, ताकि कई बार पेपर में अगर मान लीजिए कभी विमा पूछी जाए तो हमने इतनी सारी विमाएँ पढ़ी हैं कि हो सकता है कि लास्ट मोमेंट पर हमें विमा याद ना हो। तो किसी भी चीज़ की विमा या मात्रक निकालने का सबसे बढ़िया तरीका है कि हम उसके फॉर्मूले से उस चीज़ को निकालें। आइए देखते हैं। जैसे कि हमने एक फॉर्मूला पढ़ रखा है कुलाम के नियम से, F बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. यदि हम यहाँ से Epsilon not को आगे भेज दें और F को नीचे, तो हमारा फॉर्मूला क्या हो जाएगा? Epsilon not बराबर one upon four pi F Q one Q two R square. अब हमें पता है फोर और वन नंबर है, इसका कोई भी मात्रक नहीं होता, पाई का भी कोई मात्रक नहीं होता। F क्या है? बल। बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन। Q1 क्या है? आवेश। आवेश का मात्रक होता है कुलाम। Q2 भी क्या है? आवेश। आवेश का मात्रक होता है कुलाम। और R क्या है यहाँ पे? दूरी। दूरी का मात्रक होता है मीटर। आर स्क्वायर है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा? मीटर स्क्वायर। तो इस तरह हमारा हमारी क्या है? Epsilon not का मात्रक निकल आएगा कुलाम की कुलाम से मल्टीप्लाई करके कुलाम स्क्वायर न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। यदि इस तरीके से हम Epsilon not का मात्रक याद करेंगे फॉर्मूले से निकाल के सीखना सीख के, तो हमें कभी भी एग्जाम में दिक्कत नहीं होगी इस वैल्यू को निकालने में। हम कभी भी इस फॉर्मूले के जरिए अपने Epsilon not का मात्रक निकाल सकते हैं। अब ठीक इसी प्रकार हम क्या कर सकते हैं, विमा भी निकाल सकते हैं। Q क्या है? आवेश। आवेश की विमा होती है ए टी। आर क्या है? दूरी। दूरी की विमा होती है L। और F क्या है यहाँ पे? बल। और बल की विमा होती है M L T minus two. अब क्या करेंगे, Q1 की जगह इसकी विमा रख दी हमने ए टी, Q2 की जगह ये भी आवेश है, इसकी जगह भी विमा क्या आ जाएगी ए टी। F क्या है? न्यूटन, सॉरी F क्या है? बल। बल का मात्रक न्यूटन और उसकी विमा है M L T minus two. R की विमा L, L का क्या हो जाएगा? स्क्वायर। अब यहाँ से A की A से मल्टीप्लाई होगी ए स्क्वायर, T की T से मल्टीप्लाई होगी टी स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा? ए स्क्वायर टी स्क्वायर। अब यहाँ पर M एक L ये है, दो L ये है, तो कितने हो गए L थ्री टी की पावर माइनस माइनस का टू। अब यहाँ से M ऊपर जाएगा क्या हो जाएगा? माइनस का वन, L ऊपर जाएगा क्या हो जाएगा? माइनस का थ्री, और T क्या है? माइनस टू है, T माइनस टू ऊपर जाएगा प्लस का टू हो जाएगा, तो T टू टी टू कितने हो जाएंगे? T की पावर फोर, और E की पावर भी क्या हो जाएगा?
ए की पावर ऑलरेडी पहले से क्या है? ए टू। तो Epsilon not की विमा क्या आ जाएगी? एम की पावर माइनस वन, एल की पावर माइनस थ्री, टी की पावर प्लस फोर, ई की पावर प्लस टू। और हमें पता है कि विमा हमेशा ब्रैकेट के अंदर लिखी जाती है। तो इस तरीके से हम जब भी इस किसी भी विमा या किसी भी मात्रक को स्टडी करेंगे तो ये हमारे लिए हमेशा से क्या रहेगा, इजी रहेगा कि यदि हम लास्ट टाइम पे इसको भूल भी गए तो हम इसको खुद निकाल के अपना आंसर लिख सकते हैं। तो और Epsilon not का मान होता है 8.854 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व कुलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर।